Hello guys, Welcome back to another video मैंने पिछली वीडियो में दसंफोल क्राची जीले के साइट से दिखला दिया है तो आज किस वीडियो में मैं आप लोगों को खुटी जीले के साइट से दसंफोल दिखलाने वाला हूँ और मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों से कहा था कि मैं आप लोगों को दसंफोल के सची खटना बतलाओंगा जिससे कि आप लोगों को यकीन हो जाएगा कि छैला संदो के आत्मा अभी भी वहां भटक रही है गाइस तो मैं अभी जो आप लोगों को कहानी बतलाने वाला हूँ यह कोई मनगरंत कहानी नहीं है यह कहानी सची घटना पर आधारी थै तो चलिए कहानी स्टार्ट करता हूँ कहानी मुंबई के रहने वाले दिपक की है दीपक ने मुंबई में रहकर ही अपनी सारी पढ़ाई पूरी की ग्रिजवेशन स्माप्त होने की एक साल बाद दीपक को कहीं घुमने के लिए जाना था क्यूकि मुंबई की भीडबाड दीपक ने काफी छेल ली थी इस घहनी अबादी वाले छेतर से निकल कर दीपक को कहीं खुलेवा तावरन में जाना था जो प्राकृतिक छटाओं से भारा पूरा हो दीपक के जहन में जारकन की राजधानी रांची का ख्याल आया रांची से 47 किलोमेटर दूर पर पानसकम गाउं के पास एक बहुत बड़ा जहरना है जिसका नाम दसंपोल है इस जहरने का वेग बहुत तेज है दीपक इस जहरने को बहुत ही साधारन जहरना मान वहां जाने के लिए तयार हो गया था लेकिन दीपक को मालूँ नहीं था कि यह जहरना अन्य सभी जहरनों में से अलग एवं विचित रहें जो अपने आप में कई रहसियों को समेटे हुए है दीपक अकेला ही जहारखन जाने के लिए तयार था और अगले ही दिन दीपक वहां पहुँचा तो वहां के वातावरन ने दीपक के मन को मोह लिया चारो और बड़े बड़े पेड एवं घने जंगल जिसकी हर्याली देख मन को सुकुन देने वाली थी दीपक बहत खुस था यहां तक पहुँच कर दीपक पान सकम गाओं तक पहुँच गया जहां से दसम फोल सुरू होता था पान सकम गाओं में पहुँचते ही दीपक ने आदिवास्चों की कई जुट को देखा और वहां मौजूद अस्थानी लोगों की जानकारी लेकर दीपक दसम फोल तक पहुँच गया इतने बड़े जहरने को देख दीपक की आखे चकाचौन हो गई पहार की उचाई से गिर रहे पाने के मोटे धार जब तल पर मौजूद चटान से टकरा रही थी तो उससे एक अलगी ध्वानी निकल रही थी जो सीधे दिल पर दस्तक दे रही थी उस बड़े जहरने के बगल में दीपक को एक बहुत बड़ा सुरंग दिख रहा था दीपक ने देखा उस सुरंग की आधी मुख एक छोटे से चटान से धके हुई है जहरने को पार कर उस सुरंग के पास जाना दीपक के लिए खत्रे से खाली नहीं था क्योंकि उपर से तेजी से आ रहे हैं जहरने अगर दीपक के सरीर को इसपर्स करती तो दीपक सीधे उस सुरंग में जा गिरता लेकिन फिर भी दीपक को उस सुरंग के पास जाकर सुरंग को देखने की जित जैसे ही दीपक आगे की और जाने के लिए पैर बढ़ाता है करना बहुत ही खतरनाक है अगर यहां थोड़ी सी भी आसाओधानी बढ़ती जाए तो मौत तैह है उस व्यक्ति ने यहां भी बताया कि इस जरने के चक्कर में कई आदमी इस सुरंग के अंदर चले गए हैं जिनकी आज तक कोई भी खोज खबर नहीं है दिपक को उस आदमी की सारी बाते फिजूड लग रही थी उस समय तो दिपक ने उसकी बाते मान ली लेकिन जैसे ही वह वहां से गया दिपक तुरंग थी उस सुरंग की और आगे बढ़ने लगा जैसे ही दिपक ने नीचे बड़े बड़े चटान मौजूद थी जिन पे काफी फिसलन थी लेकिन दिपक चटानों से बस्ता बस्ता उस सुरंग के समी पहुच गया बाहर से देखने पर सुरंग के भीतर काफी अंधेरा दिखाई दे रहा था दिपक के सरीर के उपर जहरने के थोड़े थोड़े धार गिर रहे थी पर उनमें उतनी ताकत नहीं थी कि दिपक को गिरा सकी दीपक अपने हाथों से उस सुरंग के आगे रखे छोटे से चटान को हटा दिया जैसे ही दीपक ने उस चटान को हटाया तो पता नहीं कहां से जरने की धार इतनी तेज हो गई कि दीपक अपने आपको संभाल नहीं पाया और उस सुरंग में जा गिरा दीपक सुरंग में गिरने के बाद द्योस हो गया था और जब उसे होस आया तो दीपक अपने आपको घास के एक बड़े धेर पर पाया दीपक चौक कर उठ गया और इधा उधर देखने लगा दीपक काफी घबरा गया था दीपक को समझ नहीं आ रहा था कि वह कहा है यहां चारों और चटाने थी और अंधेरा भी छाया हुआ था दीपक ने उपर देखा तो सुरंग की मुख दिखी जिससे रोसनी आ रही थी और जहरने के आवाज भी यह आवाज और यह रोसनी दीपक को थोड़ी सुकून देने वाली थी लेकिन यहां सी उपर तक तकरीबन 60-70 फिट की दूरी थी दीपक को समझ नहीं आ रहा था की उपर कैसे पहुँचा जाए दीपक उपर चड़ने की काफी कोशिस कर रहा था लेकिन पहुँच नहीं पारा था क्योंकि जहरने के पानी से चटानों के बीच काफी फिसलन थी और थोड़ी पानी भी अंदर गुफा में आ रही थी धीरे धीरे अब साम होने वाली थी दीपक को लग रहा था अगर इस गूफा से बाहर ना निकला जाए तो उसकी मौत निस्ची थे दीपक ने अपनी बाई तरब देखा तो उसे एक छोटी सी गली जैसी दिखाई दे रही थी जो गूफा के और भीतर ले जा रही थी दीपक दूइधा में था आखिर यह सुरंग किस तरब जाता है क्या यह उसे पाहर तक ले जाएगा यह सोच दीपक उस छोटी सी सुरंग के भीतर प्रवेस कर गया अंदर ऐसा लग रहा था मानो यहां इसे किसी ने बनाया हो जैसे जैसे दीपक अंदर की और प्रवेस कर रहा था गुफाएं और भी डरावनी होती जा रही थी कम से कम पंदरा मिनट तक चलते चलते सामने में एक बड़ा सा गुमबत दिखा और एक खुली जगा थी सामने गुमबत के नीचे जो खाली अस्थान था उसमें जो दीपक ने देखा दीपक के होस उड़ गया दीपक ने अपने आखों से देखा कि लोहे के छोटे छोटे चकमुद्दों में लोहे की मोटी जंजीरों से धेर सारे नरकंकाल बंदे हुए थी देखने में ऐसा लग रहा था मानो उन्हें कई वर्षों से वहां कैद कर रखा गया हुए कुछ नरकंकालों की अस्थियां पुरानी होकर धोस्थ हो गई थी दीपक सोच रहा था हो ना हो कहीं मेरी हालत भी इन लोगों जैसी ना हो जाए इसलिए दीपक तुरंथी उल्टे पाओ गुफा के बाहर की और भागा और वही आकर रुका जहां वह गिरा था दीपक गुफा के उपर की और देख रहा था अचानक उसे ऐसा लगा मानो गुफा के मुख के सामने से कोई गुजरा हो दीपक जोर जोर से बचाओ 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 की दहार लगा रहा था बाहर जहरने के आवाज इतनी तेज थी कि सायद उसकी आवाज बाहर तक पहुँच नहीं पा रही थी दीपक इसी इंतिजार में था अगर जहरनी के आवाज कम हो तो सायद कोई उसके आवाज सुन पाए तकरीबन एक घंटे तक जोर जोर से चिलाने पर किसी ने दीपक के आवाज सुन ली और वह गुफा तक पहुँचा उसे देख दीपक को जेने की आस लोट गई सायदुआ कोई आदिवासी ही था और उसने तुरंथ ही एक रस्सी दीपक की और बढ़ाई और दीपक को उपर खीच लिया दीपक उस आदिवासी के भासा को समझ नहीं पा रहा था लेकिन दीपक को ऐसा लग रहा था मानो वह आदिवासी उसे फटकार रहा है या गाले दे रहा है दीपक तुरंत वहां से भाग गया उसी दिपक मुंबई की गाड़ी पकड़ कर मुंबई लोट गया बाद में इसकी चर्चा उसने अपने घरवालों से की उस घटना को जब भी दीपक याद करता है तो उसकी रूह काप उड़ती है दीपक सोचता है आखिरवा कोन था जो गुफा के सामने से गुजरा था और कुछ सुरंग के भीतर इतनी सारी लासे किसकी थी गाइस तो यह स्टोरी पूरी सुनने के बाद आप लोगों को यकीन तो हो गया होगा कि चैला संदो की आत्मा अभी भी दसंफोल के आस पास भटक रही है तो आप लोगों को इस स्टोरी कैसे लगी प्लीज मुझे कॉमें करके बतला देना और चैनल पर नहीं हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वे लाइकन दबा देना मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में बबाई टेक केर लव यू आल प्लीज चैनल